Sakhi saheli. Sakhi saheli.
सभी सखियों सहेलियों को Sangeeta shrivastava का प्यार भरा नमस्कार। Aakanksha आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
Sangeeta जी आपको और सभी सखियों को मेरा नमस्कार और ढेर सारा प्यार।
हम्म हम्म
तो Sangeeta जी आज हमारे जो हमारा जो Sakhi saheli का ये जो पिटारा है, जो गठरी हम बांध कर लाए हैं, उसमें कई सारी चीज़ें हम लेकर आए हैं अपनी सखियों के लिए।
हम्म हम्म। <laughs>
कई बातें हैं, कई जानकारियाँ हैं, कुछ प्यारे प्यारे से गीत हैं।
जी जी जी। हम्म हम्म उन्हें भी बड़ी उत्सुकता रहती है कि प्रत्येक दिन आज क्या होगा, तो आज कौन सा विषय होगा।
तो <laughs> हम्म बिल्कुल। आज कुछ खास दिन है। आज है विश्व दुग्ध दिवस और साथ ही साथ आज है विश्व अभिभावक दिवस यानी वर्ल्ड पेरेंट्स डे।
हम्म हम्म जी। हम्म
और इसके अलावा हम बातें करेंगे कुछ किताबों की और बातें करेंगे हरमन हरमनप्रीत कौर की, उनके बारे में कुछ जानकारियाँ देंगे जो इंडियन वुमेन क्रिकेटर हैं यानी भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी हैं।
हम्म हम्म, जी। जी। हम्म हम्म हम्म
साथ ही साथ अगर करियर में आप भरना चाहते हैं ऊंची उड़ान तो उसके लिए आपको क्या करना होगा ये जानेंगे करियर गाइडेंस के अंतर्गत।
हम्म
और आज का विषय है एयर होस्टेस। Sangeeta जी आपको अगर थोड़ा हम पीछे की याद दिलाएं, ये खासकर जब हम बच, बच्चे होते हैं तो अक्सर सभी लोग करते हैं कि जब हमारे माता पिता या खासकर हमारी मम्मियाँ जब हमें दूध पिलाना चाहती हैं और जो बच्चे रहते हैं वो भागते हैं या वो भागते दौड़ते रहते हैं, उस समय तो हमें ऐसा लगता है ओह ये क्यों हमें पिलाया जा रहा है, ये उस उसकी उसका जो महत्व रहता है वो हमें उस समय पता ही नहीं रहता।
हम्म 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 हम्म, भागते हैं। हाँ सही बात। जी।
लेकिन दूध जो है वो अपने आप में एक संपूर्ण भोजन माना जाता है।
हम्म जी जी संपूर्ण आहार जी।
हाँ बिल्कुल। और आज यानी एक जून को दुनिया भर में वर्ल्ड मिल्क डे यानी विश्व दुग्ध दिवस मनाया जा रहा है। और ये जो दिन है इसको मनाने का जो उद्देश्य है वो यही है कि लोगों को जागरूक करें कि दूध एक संपूर्ण आहार है और साथ ही साथ दूध को वैश्विक भोजन के रूप में मान्यता देना भी इस दिन को मनाने का एक विशेष कारण है।
हाँ। जी। हम्म।
और साल 2001 में वर्ल्ड मिल्क डे को मनाने की जो पहल थी वो संयुक्त राष्ट्र द्वारा की गई थी।
हम्म। जी, जी। और क्योंकि नवजात शिशु जो होते हैं वो दूध पर ही निर्भर होते हैं और ये भी है कि भाई आजकल देखा जाए मार्केट में तो पैक्ड दूध भी आ गए हैं।
जी।
जैसा कि संयुक्त राष्ट्र संघ ऐसा चाहते हैं कि भाई इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार प्रसार हो, तो डिब्बों में भी बहुत अ, सारे ऐसे जो पेस्चराइज्ड दूध होते हैं वो बाज़ार में विक्रय के लिए हैं।
हम्म।
तो कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि लोग उसका भी इस्तेमाल करते हैं जो पूरी तरह से कह सकते हैं कि विटामिन और मिनरल से भरा होता है, अच्छा होता है। प्रोटीन हो गया, कैल्शियम हो गया, vitamin B two, vitamin A, D, K, E, इसके साथ खनिज यानी कि मिनरल्स भी इनमें पाए जाते हैं। इनमें फास्फोरस, मैग्नीशियम, आयोडीन और और भी कई तरह के खनिज और वसा यानी फैट वगैरह होते हैं। अब देखा जाए तो जिसे बच्चों की मांसपेशियों और हड्डियों, आँखों और दिमाग कह सकते हैं कि पूरे शरीर के लिए और शरीर के विकास के लिए बहुत ही ज़रूरी माना जाता है। तो दूध से बनी हुई बहुत सारी चीज़ें भी हैं जिन्हें भरपूर मात्रा में खाना भी चाहिए और इसका उत्पादन भी होता है, जिसमें कि अगर हम बात करें तो खासकर पनीर है, घी है, मक्खन है, श्रीखंड भी बड़ा अच्छा लगता है बच्चों को। तो बल्कि कई बार तो देखा गया कि दूध नहीं पियेंगे पर ये ये ज़रूर खाएँगे।
जी। हाँ, बिल्कुल। तो अगर बच्चों को दूध पसंद नहीं है तो दूध से बनी जो अतिरिक्त चीज़ें हैं वो दी जा सकती हैं।
हाँ। हाँ, हाँ। बिल्कुल, हाँ। हाँ।
और कई मिठाइयाँ भी हैं जो दूध से बनती हैं, खोया हो गया, ख़ासकर जो हमारा देश है भारत, उसमें त्योहारों में मिठाइयों का ख़ास महत्व है।
हाँ। जी। हुँ, हुँ।
तो दूध से बनी मिठाई काफ़ी पसंद की जाती हैं।
हाँ।
इसके अलावा मट्ठा है, मलाई, रबड़ी, लस्सी, पनीर और मतलब ये सारी जो चीज़ें हैं इनकी ज़रूरत दूध से ही पूरी होती है और रोज़ के भोजन में ये कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरी है।
हुँ। हुँ। जी, जी। कह न कह सकते हैं कि अ, बहुत लोग जो हैं वो पसंद नहीं करते दूध अगर, तो ये सब चीज़ें हैं जो खाने में या म इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इससे भी शरीर का जो अ, म जो ज़रूरत होती है शरीर की वो पूरी हो जाती है। तो बच्चों के लिए ही नहीं कह सकते हैं बल्कि सभी के लिए अ, बहुत ही पौष्टिक है और ख़ासकर अगर बात करें तो बूढ़े हों, बुज़ुर्ग हों, वयस्क हों, महिलाएँ हों, दिन भर अपने परिवार के खान-पान का बहुत ध्यान रखती हैं लेकिन अ, अपना ध्यान नहीं रखती हैं, तो उनके लिए भी बड़ा ज़रूरी है ये।
जी।
और दही भी उतना ही आवश्यक है, इससे अगर हम देखें तो प्राकृतिक कैल्शियम जो है वो भरपूर मात्रा में मिलता है, विटामिन सी भी है, तो इसकी भी कमी पूरी होती है। तो अगर म बात करें तो दूध का उत्पादन देखा जाए हमारे देश में, भारत में, तो प्रथम स्थान है और 17% कह सकते हैं कि दूध का उत्पादन भारत में होता है। उसके बाद जी, जी, उसके बाद अमेरिका भी है और दूसरे देश भी।
और जी आप हम्म, आप भारत की जब बात कर रही हैं तो जो भारत है वो मूलतः कृषि प्रधान देश है और जो भारत है वो गाँव में बसता है।
हुँ। जी, जी। हम्म। हाँ।
तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने में कहीं ना कहीं कृषि के बाद यानी कि खेती के बाद ये जो डेयरी उद्योग है इनकी प्रमुख भूमिका रही है।
हम्म।
और अगर हम भारत की बात करें तो भारत में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को।
हम्म। जी जी।
भारत में श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीस कुरियन के सम्मान में 26 नवंबर को जिस दिन उनका जन्मदिन होता है उसी दिन को नेशनल मिल्क डे के रूप में मनाया जाता है उनके सम्मान के स्वरूप।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और एक ख़ास बात यह भी है संगीता जी कि हर साल जो वर्ल्ड मिल्क डे यानी विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है उसकी एक थीम रहती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इस साल की यानी 2021 की जो थीम है वो है पर्यावरण, पोषण और सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण के साथ साथ डेयरी क्षेत्र में स्थिरता।
हम्म।
ये इन इन विषयों पर इस साल की थीम केंद्रित है।
जी जी। वो इस वजह से क्योंकि पर्यावरण पे ही सब कुछ निर्भर करता है और जब हम दूध की बात करते हैं तो सीधे तौर पर मवेशियों की भी बात करते हैं।
जी।
तो इसके लिए भी पर्यावरण के लिए हम सभी को ध्यान देना बहुत आवश्यक है और इसी को देखते हुए कह सकते हैं ये और भारत की कुछ आकांक्षा ऐसा है कि भौगोलिक स्थिति भी कुछ इस तरह की है कि बड़ा ही सुंदर सा देश है जिसमें कृषि भी है और पशुपालन भी है और सभी कुछ है, व्यवसाय भी है, व्यापार भी है और इसी इसी के मद्देनज़र कह सकते हैं कि ऑपरेशन फ्लड की जो शुरुआत हुई, जैसा कि आपने बताया वर्गीस कुरियन जी के द्वारा और उस बाद में जो श्वेत क्रांति में बदल गया।
जी।
तो इस तरह से देखा जाए तो आजकल देखा जाए तो बहुत सारी कंपनियाँ ऐसी हैं जो ये मॉडल प्रस्तुत कर रही हैं और धीरे धीरे ये देखा गया है कि कुछ कंपनियाँ तो ऐसी भी हैं जो पूरी तरह से ब्रांड बन चुकी हैं। तो श्वेत क्रांति की कह सकते हैं कि दूध की ज़रूरत इस तरह से पूरी हुई और दुग्ध उत्पादन का भारत सर्वाधिक बड़ा या सबसे बड़ा देश बन गया। गाँवों की आर्थिक स्थिति भी इस तरह से मजबूत हुई। हम्म।
बिल्कुल, तो एक तरह से ये जो डेयरी उद्योग है ये, ये इसने एक प्रमुख भूमिका निभाई है भारत की जो आर्थिक स्थिति है उसको मजबूत करने में।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी।
संगीता, आज सखी विशेष में हम जिनकी बात कर रहे हैं उन्होंने वो जब मैदान पर उतरी हैं तो काफ़ी चौके छक्के जड़े हैं उन्होंने।
हम्म हम्म। हाँ। हाँ।
<laughs> हम बात करेंगे हर हरमनप्रीत कौर की, जो भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी हैं।
जी। हाँ।
इनका जन्म हुआ था 8 मार्च उन्नीस सौ नवासी को मोगा पंजाब में।
हम्म।
उनके पिता हरमिंदर सिंह भुल्लर वॉलीबॉल और बास्केटबॉल के अच्छे खिलाड़ी थे। माता का नाम सतविंदर कौर। हर हरमनप्रीत कौर भुल्लर ने अपने करियर की शुरुआत मोगा से ही की।
हम्म।
वहाँ से ही उन्होंने क्रिकेट खेलने की शुरुआत की और प्रशिक्षण भी वहीं प्राप्त किया। नवंबर 2018 में वो महिला 2020 अंतर्राष्ट्रीय मैच में शतक लगाने वाली भारत की पहली महिला बनी और एक दिवसीय टेस्ट मैच में अपने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय करियर का जो आरंभ है, जो शुरुआत है, उन्होंने ब्रेडमैन ओवल बोवरॉल में खेले गए एक क्रिकेट मैच से की थी।
हम्म। हम्म।
एक तरह से देखा जाए तो हरमनप्रीत कौर एक ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं।
जी।
क्रिकेट की पिच पर उन्होंने रिकॉर्ड सफलता हासिल की है।
जी, और वो जितनी ही अच्छी बैट्समैन हैं, उतनी ही अच्छी बॉलर भी हैं और अच्छी कप्तान भी हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे जो मैचेस हुए हैं उसमें उन्होंने कप्तानी भी की।
जी।
तो गेंदबाजी में उनकी शैली मध्यम तेज गति की है और उनका रिकॉर्ड अच्छे कैचेस का भी रहा। 2020 मैच में काउंटी ग्राउंड में उनका प्रदर्शन इंग्लैंड के खिलाफ अच्छा रहा। मुंबई में भी इंग्लैंड के विरुद्ध खेले गए टी ट्वेंटी मैच में उन्होंने 33 रन की धुआंधार पारी खेली थी और 2012 में उन्हें महिला 2020 एशिया कप क्रिकेट के फाइनल के लिए भारतीय महिला कप्तान के रूप में नामित किया गया और 2017 में महिला क्रिकेट विश्व कप के सेमीफाइनल मुकाबले में इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया ही कह सकते हैं कि महिला क्रिकेट टीम जो थी इनके खिलाफ शानदार बल्लेबाजी की और 115 गेंदों पर 171 रन बनाए और इसके साथ ही थे 20 चौके और छह छक्के, यानी सिक्सेस।
छक्कों की मदद से उन्होंने ये ये, ये जो रन थे वो खड़े किए।
जी हाँ हाँ।
और साल 2018 में वेस्ट इंडीज़ में खेले गए जो 2020 में मैच थे, अंतर्राष्ट्रीय 2020 मैच थे, उसमें जो आरंभ के टूर्नामेंट थे, टूर्नामेंट जो मैच थे, उसमें न्यूजीलैंड के खिलाफ उन्होंने शतक बनाया और सिर्फ इक्यावन गेंदों में 103 रन बनाए और ऐसा करने वाली भारत की पहली महिला वो बनी, महिला क्रिकेटर बनी।
हाँ। हम्म, जी जी।
महिला अंतर्राष्ट्रीय एक दिवस एक दिवसीय क्रिकेट मैच में भी उनके बेहतरीन प्रदर्शन को देखा गया और उनके बेहतरीन प्रदर्शन को देखते हुए वर्ष 2017 में उन्हें रिकॉर्ड सफलता जो उन्होंने पाई उसके लिए अर्जुन पुरस्कार से उन्हें सम्मानित किया गया।
जी, और ये जब सम्मान मिलता है अ, हमारे खिलाड़ियों को, खासकर जो अ, महिला खिलाड़ी हैं, उनको जब ये सम्मान मिलता है तो बड़ा ही अच्छा लगता है। और ख़ासकर आकांक्षा, जब बात होती है क्रिकेट मैच की तो ये एक ऐसा वक्त था जब क्रिकेट मैच ये कहा जाता कि भाई पुरुष प्रधान गेम है और खेल है, और अब तो देखिए तो लड़कियां भी बहुत अच्छा खेलती हैं, बल्कि बहुत समय से ही खेल रही हैं, तो ये बड़ी ही एक अच्छी बात है।
जी। हाँ। जी, बिल्कुल।
तो भविष्य के लिए हम इन्हें शुभकामनाएं देते हैं।
शुभकामनाएं देते हैं।
और जी जी।
साथ ही साथ शुभकामनाएं तो दे ही रहे हैं, आगे भी वो इसी तरह से अच्छा प्रदर्शन करती रहेंगी।
हम्म। हम्म।
और संगीता, आज एक और ख़ास दिन भी है।
हम्म। हम्म।
आज है विश्व अभिभावक दिवस यानी वर्ल्ड पेरेंट्स डे।
हम्म।
उस बारे में हम थोड़ी सी बात और करेंगे। संगीता, एक कुछ लाइनें हैं जो अब्राहम लिंकन ने कही थी कि प्यार वो जंजीर है जिससे एक बच्चा, एक बालक जो है वो अपने माता पिता से बंध जाता है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
और एक बच्चे के जीवन में उसके माता पिता जितनी अहम भूमिका निभाते हैं शायद ही कोई दूसरा निभाता होगा।
हम्म। हाँ, और एक बात ये भी है आकांक्षा कि जैसे कह सकते हैं कि पेड़ हमें फल देता है, है ना?
हम्म
तो बदले में पेड़ को क्या चाहिए? ये भी बात है, है ना?
जी।
तो हमारे ऊपर निर्भर करता है कि हम उसे किस तरह से सींचते हैं क्या। तो ये थोड़ी सी ज़िम्मेदारी बच्चों की भी है, लेकिन अभिभावक बच्चों के लिए कितना कुछ करते हैं, लेकिन फिर भी वो कभी इस बात पर, इस बात को शायद मुझे लगता है कभी सोचते भी नहीं हैं कि बच्चे हम हमें उस बदले में क्या देंगे।
बिल्कुल।
और अभिभावकों के ही जो योगदान है उन्हें जो है विश्व में एक तरह से कह सकते हैं कि लोगों ने सराहा और इस बात का संज्ञान लिया कि भाई ये दिवस जो है वो मनाना बहुत ज़रूरी है कि अभिभावक किस तरह से अपने बच्चों की देखभाल करते हैं।
हम्म तो एक जून को संयुक्त राष्ट्र द्वारा विश्व अभिभावक दिवस यानी वर्ल्ड पेरेंट्स डे के रूप में घोषित किया गया है।
हम्म।
देखा जाए तो माता पिता की जो प्रतिबद्धता होती है अपने बच्चों के प्रति वो उसका कोई मोल नहीं है संगीता।
हाँ।
क्योंकि कि वो अपनी तरफ़ से सोचते हैं कि हम अपने बच्चों के लिए क्या कुछ कर दें। हम जितना दे वो जितना देना कहते हैं ना जितना दे सके वो देना चाहते हैं।
हम्म। जी, और देखिए कई बार ऐसा होता है कि जो माता-पिता की प्रतिबद्धता होती है कि हाँ, कि इस रिश्ते को जैसे बच्चों को किस तरह से पोषण दिया जाए या देखिए इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि और इसी की वजह शायद है कि इसे विश्व स्तर पर जानने और पहचानने की ज़रूरत है।
हम्म
तो इस रिश्ते को बड़े ही मार्मिक ढंग से, बड़े ही खूबसूरत ढंग से अभिभावक निभाते हैं और कई देश ऐसे भी हैं जो इसमें शामिल धीरे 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 से और भी हो रहे हैं, लेकिन कुछ एक देश हैं जैसे अमेरिका हो गया तो ये तो अग्रणी है इसमें, और दक्षिण कोरिया, फिलीपींस और अब भारत की बात भी तो है ही है। तो अपने बच्चों को जीवन में किस तरह से दिशा देनी है, उनकी परवरिश किस तरह से करनी है, उन्हें स्कूल भेजना है, उनका खास ख्याल रखना है और साथ ही साथ उनके स्कूली जीवन में, क्योंकि शुरुआत तो वहीं से होती है, उनके स्कूली जीवन में उनकी क्या ज़रूरतें होती हैं, इसको हर अभिभावक अपनी अपनी तरह से पूरा करते हैं।
जी। हम्म।
कई बार तो ऐसा भी होता है कि उनकी सामर्थ्य भी कम होती है, लेकिन उसके बाद भी अभिभावक इस बात का खास ध्यान रखते हैं कि हमारे बच्चे को किसी तरह से कोई कमी ना हो।
बिल्कुल जो एक बच्चा होता है उसका जो पहला विद्यालय होता है पहली पाठशाला होती है वो होता है उसका घर और उसके जो पहले शिक्षक होते हैं वो होते हैं उसके माता पिता तो ये इस तरह से देखा जाए तो जो माता पिता हैं उनकी ज़िम्मेदारी और भी बढ़ जाती है कि वो जो बीज रूपी एक छोटा सा जो पौधा है बालक के रूप में वो बड़ा होके किस तरह से सही आकार लेगा, कितना छायादार बनेगा, कहीं वो कंटीला मतलब कंटीला ना बन जाए, किसी और को तकलीफ ना दे।
जी। हम्म। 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 हम्म।
तो काफ़ी कहते हैं ना एक बहुत ही आ, हाँ बहुत हाँ सख्त भी होना पड़ता है, नरम भी होना पड़ता है और एक तरह से जो बच्चा है उसकी प्रतिभा को पहचानना है, ये काम भी माता पिता का ही होता है।
सख्त होना पड़ता है उनको भी बहुत जगह पे। हाँ, हाँ, जी, जी। हाँ। हम्म।
आगे चलकर उसको सही दिशा देना और साथ ही साथ एक बड़े होने के बाद एक जिम्मेदार नागरिक बनाना माता पिता की सबसे एक महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी होती है।
हम्म। हाँ।
आगे चलकर वो सकारात्मक रूप से आगे चले, ऐसा ना हो कि वो भटक जाए वो जो बच्चा है।
हम्म। हम्म।
और संगीता, इन दिनों की जो बात करें, ये जो कोरोना काल की जो बात करें, तो कहीं ना कहीं जो अभिभावक हैं, जो माता पिता हैं, उनकी ज़िम्मेदारी और बढ़ गई है, क्योंकि बच्चे को कई तरह से उन्हें देखना है, उन्हें उस आ, अपनी आर्थिक स्थिति का भी विचार अपनी आर्थिक स्थिति का भी विचार करना है।
हम्म। बढ़ गई है, जी।
साथ ही साथ चूँकि बच्चे अब घर में ही हैं, कहीं निकल नहीं पा रहे हैं, तो बच्चों की मानसिक स्थिति का भी उन्हें विचार करना है। तो इन सारी परिस्थितियों को देखते हुए और इन परिस्थितियों में सामंजस्य बिठाते हुए उन्हें आगे बढ़ना है अपने बच्चों के साथ।
जी, जी। और बच्चों की भी जो प्रतिभा होती है वो अलग-अलग होती है, स्वभाव भी अलग-अलग होता है और कई बार तो अ, बड़ी ही विकट परिस्थिति भी आ जाती है कि भाई अ, बच्चा कई बार तो बड़ा समझदार होता है, कई बार उतने उतने पढ़ाई-लिखाई में या अपनी बातों में इतना अ, वो समझ नहीं पाते कि म- मतलब बच्चे जो होते हैं वो बहुत अलग-अलग तरह के होते हैं।
जी।
अब ये होता है कि अभिभावक उन्हें समझें और समझने के बाद बच्चे को किस तरह से आगे बढ़ाना है, तो वो तो यही चाहते हैं कि बच्चे में चाहे चिड़चिड़ापन हो, चाहे वो बहुत सीधा हो, न- चाहे कभी-कभी ये होता है कि बच्चे शुरू से ही बहुत तेज़ होते हैं पढ़ने में, तो हर तरह से म, बच्चे होते हैं जिन्हें देखना, समझना और अभिभावक अपनी तरह से समझते हैं और किसी न किसी तरह से वो उन्हें रास्ते पर लाने का प्रयास ज़रूर करते हैं, शुरू से ही करते हैं कि ये अव्वल आएँ, अगर अपने क्लास में भी हैं तो अव्वल आएँ, अगर बहुत अच्छे खिलाड़ी बनना चाहते हैं तो उसमें भी वो अच्छा काम करें, जिस भी क्षेत्र में जाना चाहते हैं उस पर उनका अभिभावकों का पूरा पूरा सहयोग रहता है।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल, और साथ ही साथ जो कुछ भी बनना चाहें बने और साथ ही साथ एक अच्छे इंसान बने।
हम्म।
जो माता पिता होते हैं उनके सामने कई तरह की चुनौतियाँ होती हैं, कई नकारात्मक परिस्थितियों का उनको सामना करना पड़ता है। आजकल की स्थिति देखें तो अगर माता पिता दोनों ही आ, काम कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो इतने व्यस्त हो जाते हैं कि बच्चों को समय नहीं दे पाते।
हम्म।
उसके अलावा बच्चों के पोषण के प्रति भी उन्हें सजग रहना पड़ता है कि कहीं कुछ कमी ना रह जाए। साथ ही साथ बच्चों को अच्छी शिक्षा देना, मौलिक शिक्षा देना, अपने से बड़ों का आदर कराना, अपने संस्कार सिखाना, मतलब कई सारी चीज़ें हैं।
कई कठिनाइयों के बावजूद इन सब में से रास्ता निकालते हुए आज का आज के जो अभिभावक हैं माता पिता हैं वो आ, कहीं ना कहीं वो रास्ता निकाल ही रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों को अच्छी से पालन पोषण किया जाए।
हम्म हम्म। जी, और खुद भी जो है बड़ा कभी-कभी तो बड़े असमंजस्य की स्थिति में रहते हैं, खुद भी कठिनाई में पड़ जाते हैं। उन्हें भी लगता है कि भाई बच्चा जो भी मांग रहा है उसे ज़रूर देना चाहिए, लेकिन फिर भी वो अपने मन को कहीं ना कहीं करते हैं कि भाई जो चीज़ मांगी जाएगी, अगर वो चीज़ दे ही दी जाए तो फिर इनकी आदतें बिगड़ सकती हैं। तो इसलिए भी बहुत जगह ऐसा भी होता है कि उन्हें बड़ा कठोर भी होना पड़ता है।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि वो चाहते हैं कि भाई बच्चे को वो भी यही चाहते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इस बात को समझाना तो ज़रूरी होता है। तो कई बार कड़वे शब्द भी बोलने पड़ते हैं, कई बार डांटना भी पड़ता है, तो इस तरह से पूरी मतलब ज़िम्मेदारी उठाते हैं कह सकते हैं।
जी। जी।
और कई बार तो ऐसा भी होता है कि भाई बच्चे ये भी कहते हैं कि मम्मा तुम अच्छे नहीं हो, है ना, डैडी तुम अच्छे नहीं हो, है ना। तो ऐसा भी ये भी वो सुन करके लेते हैं, है ना, क्योंकि उन्हें ये लगता है कि नहीं, कहीं ना कहीं हमें इनको करेक्ट करना है, जहाँ पर वो गलत है वहाँ तो उन्हें रोकना ही पड़ेगा।
जी। हम्म।
जी।
संगीता, एक माता पिता अपने बच्चों को बड़ा करने के लिए जिन जो जो त्याग करते हैं, कई कठिन परिस्थितियों का सामना करते हैं, उसका कोई मोल नहीं है। तो हर अभिभावक के हर अभिभावक को, हर माता पिता को उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करना ही हम कृतज्ञ हैं सभी के प्रति।
हम्म। बिल्कुल। जी जी। हाँ।
संगीता, हमारे कई श्रोता मित्र जो हैं, हमारी सखियाँ हैं, वो हमसे फेसबुक के माध्यम से भी जुड़ी हैं हमारे फेसबुक पेज पर।
हम्म हम्म। हाँ। जी जी।
और एक श्रोता लिखती हैं कि अभिभावक स्नेह, प्रेम, ज़िम्मेदारी का एहसास है, दिलों रिश्तों की पहचान है और गलतियों पर क्षमा का वरदान है।
हम्म। हम्म।
और जब करियर चुनने की बात आती है, जब बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं, आगे चलकर किस क्षेत्र में उन्हें करियर करना है इसकी बात आती है, तो वहाँ पे भी जो पेरेंट्स हैं, जो माता पिता हैं, उनका बहुत महत्वपूर्ण रोल रहता है कि एक सही राह वो अपने बच्चे को दिखाएँ।
हम्म। बहुत ध्यान रखते हैं जी। हम्म।
और जब करियर की बात हम कर रहे हैं संगीता, तो आज करियर गाइडेंस में हम एक ऐसे करियर के बारे में जानकारी अपने श्रोताओं को, अपनी सखियों को देंगे कि अगर वो उड़ना पसंद करें तो इसमें काफ़ी ऊंचाई तक जा सकती हैं।
हम्म। हम्म। जी।
हम बात हम जानकारी देंगे कि एयर होस्टेस अगर आप बनना चाहें तो उसके लिए आपको क्या-क्या करना होगा।
हम्म जी, एयर होस्टेस बनने के लिए देखिए शैक्षिक योग्यता जो है वो तो रहती ही है, लेकिन साथ ही साथ जैसा कि कई हमारी सखियाँ हैं जिन्होंने हवाई यात्रा भी की होगी, तो उन्होंने भी ये चीज़ देखा होगा कि बड़ा ही कौशल होना अपने अंदर बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आपके व्यक्तित्व के बारे में बताता है।
जी।
तो सपने जो हैं एयर होस्टेस बनने के वो बड़े ही सुंदर हैं और <laughs> अपना जो कौशल है इसमें एक अहम भूमिका निभाता है। तो अच्छी जो है कम्युनिकेशन स्किल होनी बहुत ज़रूरी है, यानी कि जब आप वार्तालाप करते हैं किसी से तो बहुत ही अच्छी कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए। यात्रियों के साथ संवाद कैसे करना है इसमें आपको सक्षम होना चाहिए और ये तभी संभव है जब आप अपने संवाद को ध्यान देते हैं और इस पे थोड़ी कोशिश करते हैं। इसके साथ ही यात्रियों का जो साथ में जो सामान्य स्थिति है उसे बरकरार रखना, आपातकाल की भी स्थिति हो सकती है जब हवाई यात्रा होती है तो उस स्थिति में भी किस तरह से सबको संभालना है, देखना है, ये भी सोचना पड़ता है। तो काफ़ी हिम्मत की ज़रूरत है इसमें भी। जी।
बिल्कुल बिल्कुल। और साथ ही साथ एक जिम्मेदार ज़िम्मेदारी का एहसास होना भी बेहद ज़रूरी है, साथ ही साथ फ़िज़िकल रूप से फिट होना भी बेहद ज़रूरी है, ताकि घंटों जब आप जब आप इस फ़ील्ड में उतरते हैं तो घंटों चेहरे पर मुस्कान लिए आपको लगातार काम करना पड़ सकता है।
हम्म। जी।
तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो मानसिक तनाव से आप खींच तो नहीं रहे हैं, ये भी बेहद ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वहीं आपका अप्रोच किस तरह का हो, प्रेजेंस ऑफ माइंड यानी कि किसी परिस्थिति में आप किस तरह से रिएक्ट करते हैं वो, साथ ही साथ पॉजिटिव एटीट्यूड और आपका थोड़ा सा गुड सेंस ऑफ ह्यूमर भी आपका जो ये काम है उसको आसान बना देगा।
हम्म।
और मिलनसार होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि यात्रियों के साथ साथ आपको केबिन क्रू जो होता है यानी हवाई यात्रा में जो दल के अन्य सदस्य होते हैं उनके साथ भी मेलजोल रखना पड़ेगा। तो सभी के साथ मिलते जुलते किस तरह से आप किसी परिस्थिति को हैंडल करते हैं ये पूरी तरह से आप पर निर्भर करता है।
हम्म।
तालमेल बिठाना, एक दूसरे को समझना, सकारात्मक दृष्टिकोण, ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो अगर आप एयर होस्टेस के रूप में क्षेत्र में उतरते हैं तो आपको सफल बना सकती हैं।
हम्म।
अब इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए संगीता?
जी, इसके लिए बारहवीं पास होना चाहिए आपको कम से कम। उसके बाद आप किसी भी इंस्टीट्यूशन में जो एयर इससे एविएशन से संबंधित है उस पर एडमिशन उसमें एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन एक बात यह भी है कि बारहवीं पास जब हम करते हैं तो कुछ जो एविएशंस हैं वो लेते हैं एडमिशन दसवीं पास के बाद भी।
जी।
तो ये आप ख्याल रखें कि दसवीं के बाद भी आप किसी भी इंस्टीट्यूशन में एडमिशन पता लगा लें कि उसकी वेबसाइट में क्या है, तो आप ले सकते हैं एडमिशन। और अगर आप डायरेक्ट एयरलाइंस की कंपनीज में जाना चाहते हैं, एयर होस्टेस के लिए आवेदन करना चाहते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इंस्टीट्यूट में कोर्स करते हैं तो उसके बारे में यानी कि एविएशन के बारे में आपको पढ़ाया जाता है।
यानी कि आपका मतलब है एयर होस्टेस ट्रेनिंग प्रोग्राम का जो कोर्स होता है वो दसवीं के हाँ, वो दसवीं के बाद भी किया जा सकता है और बारहवीं के बाद भी किया जा सकता है।
हम्म फायदेमंद, हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ। तो उसके बाद क्या होता है कि वहाँ पर जो ग्रूमिंग सिखाई जाती है, यानी कि किस तरह से आपको बातचीत करना है, क्या आपका लुक होना चाहिए।
जी।
और वैसे भी आकांक्षा देखा जाए तो बहुत सारी हो सकता है परिस्थितियाँ अलग अलग होती हैं, लेकिन उस वक्त आपको वहाँ पर किस तरह से पेश आना है तो इसका भी वो सारा कुछ कह सकते हैं कि सिखाते हैं। और जो भी चयन प्रक्रिया के लिए ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो वहाँ पर सिखाई जाती हैं। तो अगर आप एडमिशन ले लेते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, और नहीं तो वैसे भी आप चाहें तो डायरेक्ट उसकी वेबसाइट पर जा कर के और आप आवेदन कर सकते हैं।
जी। जी, तो ये जो चयन प्रक्रिया होती है जो सिलेक्शन के लिए, तो ये कई स्टेप्स में होती है, यानी कि एक या दो या तीन से चार स्टेप्स में होती है।
हम्म जी जी। हाँ।
कई बार ग्रुप डिस्कशन होता है, इंटरव्यू होता है, उसके बाद किसी विषय पर आपके विचार जाने जाते हैं। साथ ही साथ एयरलाइन कंपनी का कोई सीनियर जो व्यक्ति है वो आपकी पर्सनालिटी और आपके पूरे व्यक्तित्व का जो टेस्ट लेता है, मेडिकल फिटनेस टेस्ट होता है, आई टेस्ट होता है, साथ ही साथ आपका हियरिंग एबिलिटी टेस्ट होता है।
हम्म।
मतलब इन सारी प्रक्रियाओं से गुजरने के बाद, सारे टेस्ट क्लियर करने के बाद आ, आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलता है और उसके बाद फिर आपकी ट्रेनिंग की शुरुआत होती है।
हम्म। हम्म और उसी ट्रेनिंग में यानी कि ये कह सकते हैं कि जब ट्रेनिंग होती है तो कुछ ऐसा है कि पहले भी आप ट्रेनिंग कर सकते हैं, यानी कि इंस्टीट्यूट में दाखिला ले सकते हैं और सीख सकते हैं, वहाँ भी वही सिखाया जाता है। लेकिन जब आपका सिलेक्शन हो जाता है, जैसा कि आपने कहा जब आपको ज्वाइनिंग
सीधे एयर किस, सीधे किसी एयरलाइन कंपनी में। जी।
हाँ हाँ जब जब अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है वहाँ पर तो वहाँ भी इस तरह से दो तीन महीने तीन महीने की लगभग कहीं कहीं पे अलग अलग है तो कहीं तीन महीने की तो कहीं चार महीने की इस तरह से ट्रेनिंग वहाँ भी दी जाती है। और उसमें सिखाया जाता है कि भाई जैसा हमने बताया कि ग्रूमिंग के बारे में सिखाया जाता है, इंग्लिश स्पीकिंग आपकी देखी जाती है, सर्विस आपको कैसी अपने जो एरोप्लेन पे सब हैं लोग उनके लिए देनी है और उनकी जो सेफ्टी है यानी उनको किस तरह से बचाना है हर स्थिति में वो भी है।
जी जी।
मेडिकल इमरजेंसी भी कई बार होती है कि किसी को कोई अगर परेशानी हो गई तो हमें किस तरह से उसको ट्रीटमेंट देना है, फर्स्ट एड हम कह सकते हैं।
बिल्कुल।
तो हाँ, और उसके बाद इवैक्यूएशन इवैक्यूएशन पे भी ध्यान देते हैं वो लोग। कहने का मतलब कि जब कोई आपात स्थिति होती है तो किस तरह से वो सेफली या बचा करके जितने भी यात्री हैं उनको ठीक से उतारा जा सकता है, तो इस बारे में सब बताया जाता है।
और इसके बाद ये जो क्षेत्र है, इस फील्ड में कई सारी संभावनाएं हैं, मतलब डोमेस्टिक एयरलाइंस से लेकर इंटरनेशनल और प्राइवेट एयरलाइंस जो कंपनियां हैं उसमें भी आप आवेदन कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और अगर कहें तो एयर होस्टेस बनने के लिए एक उम्र सीमा जो तय की गई है वो 18 से 25 साल तक की तय की गई है। और एक बार आप एयर होस्टेस बन जाते हैं उसके बाद ये आपके अनुभव पे निर्भर करता है कि जैसे जैसे आपका अनुभव बढ़ता जाएगा उस हिसाब से आपकी जो सैलरी है वो भी बढ़ती जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
जी, तो अब ये है कि भाई सैलरी तो ठीक है, लेकिन करियर के विषय में आपको सोचना है कि आप जब इस पे आते हैं मतलब कि हमें एयर होस्टेस बनना है, तो उस वक्त आपकी जो एक प्रतिभा है वो बड़ी ही अलग होनी चाहिए और उसके लिए आपको पूरी तरह से तैयार होना चाहिए।
जी।
तो आप आवेदन कर सकते हैं और इसके कई सारे तरीके हैं, जैसे कि आप वेबसाइट पर जा जा सकते हैं, डायरेक्ट वेबसाइट पर जाना बहुत अच्छा रहता है। आप किसी भी कंसल्टेंसी के पीछे न जाएं, बल्कि आप डायरेक्ट मतलब सीधे तौर पर एयरलाइंस की जो वेबसाइट्स है उस पर जाएं और वहां पर उसके करियर सेक्शन में आप जब देखेंगे तो आपको वहां पर जॉब ओपनिंग्स देखने को मिल जाएगी, तो वहां पर आप उसको रजिस्टर कर सकते हैं।
हम्म।
और दूसरा तरीका ये भी है कि जॉब पोर्टल भी हैं बहुत सारे, जिनमें रजिस्टर आप अपने नाम को, अपने बायोडाटा को कर सकते हैं। और इसके जो जॉब पोर्टल है, जो भी जॉब पोर्टल आप सेलेक्ट करते हैं उसके जो सर्च बॉक्स है उसमें जाएं, उस पर टाइप करें एयर होस्टेस और उसके बाद सर्च करें।
जी।
तो जितनी भी एयरलाइंस होती हैं उनकी एयरलाइंस की यानी एयर होस्टेस की वैकेंसीज जो होती है या अटेंडेंट की हो, किसी की भी हो, तो वो वैकेंसी वहां पर दिख जाएगी। और फिर तब आपको देखना है कि भाई कौन सी आपकी मनपसंद एयरलाइन है, तो उस हिसाब से आप उसको सिलेक्ट करें और वहां पर अपना आवेदन करें। इसके बाद जो एयरलाइंस कंपनी है आपका बायोडाटा सिलेक्ट करती है, ये कंपनी पर डिपेंड करता है कि कैसा है, उस पर निर्भर करता है। और फिर उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। और अगर आप जॉब पोर्टल पर वैकेंसी ढूंढ रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें, हमने फिर हम फिर कहें सखियों से कि कंसल्टेंसी के झांसे में आपको बिल्कुल नहीं आना। यानी कि कितनी सारी कंसल्टेंसी ऐसी भी है आकांक्षा जो पैसे लेती हैं इसके लिए, तो हम अपनी सखियों को बता दें कि इसके लिए कोई आपसे पैसा नहीं लिया जाता, कोई मुआवजा नहीं लिया जाता।
जी।
तो आप जितने भी ये फॉल्टी चीज़ें हैं जो आपको कहीं गलत रास्ते पे ले जा सकती हैं, तो आप उनसे ज़रा सावधान रहें।
जी, जब भी आप जब भी आप कहीं पे आवेदन करें तो उस संस्था के बारे में पूरी तरह से जानकारी ले लें।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
अगर आप किसी कंपनी में सीधे तौर पे अप्लाई कर रही हैं तो उस कंपनी के बारे में यानी उस एयरलाइन कंपनी के बारे में आप पूरी जानकारी ले लें और फिर अप्लाई करें।
हम्म।
और संगीता, एक तरह से देखा जाए तो ये जो करियर है, ये जो जॉब है एयर होस्टेस का, काफ़ी ग्लैमरस है, काफ़ी लुभावना है, लेकिन उतनी ही जिम्मेदारी से भरा भी है।
हम्म। हम्म।
इस कार्यक्षेत्र में जब आप उतरेंगे तो आपको देश विदेश में घूमने का मौका मिलेगा, लोगों से बात करने का मौका मिलेगा, उनको उनकी सेवा करने का मौका मिलेगा, लेकिन साथ ही साथ उतनी जिम्मेदारियां भी आप पर रहेंगी। आपातकालीन परिस्थिति है, उसमें क्या कर करना है, साथ ही साथ जो यात्री हैं उनकी देखभाल है, उनको उनका प्रबंधन करना है, आपातकालीन स्थिति में उन्हें धैर्य देना, खुद भी धैर्य से रहना और शांत रहना, मतलब ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो इस करियर में यानी कि इस एयर होस्टेस के करियर में आपको करनी पड़ती हैं।
हम्म।
तो अगर आप सोचते हैं कि ये सब गुण हैं आप में, तो डर किस बात का, उतरिए और उड़िए।
हम्म। <laughs> जी हाँ, और बड़ी सारी इसमें सुविधाएँ भी हैं। इसके अलावा कंपनी आपको चिकित्सा बीमा भी देती है, रिटायरमेंट प्लान भी होता है, उड़ान के टिकटों पर छूट भी आपको मिलती है। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। और साथ में जब हमारी एयर होस्टेस उड़ती हैं तो एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं जब आकांक्षा, तो उनके रहन सहन का बड़ा ही ख़ास इंतज़ाम होता है, बड़ा ही सुंदर।
जी।
इसलिए कह सकते हैं कि ये आपने जैसा बताया कि ये ग्लैमरस है, तो बिल्कुल ग्लैमरस है, लेकिन बस आपको ये करना है कि आपको ज़रा सा ध्यान देना है।
बिल्कुल। तो और अगर आप इस क्षेत्र के विषय में और जानकारी जानना चाहते हैं तो आप इंटरनेट पर भी सर्च कर सकते हैं।
जी। हाँ, देखिए आकांक्षा, अ, हमारी अ, जो छोटी छोटी सखियाँ हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि वो इससे ज़रूर लाभान्वित होंगी, क्योंकि हमने बताया कि दसवीं और बारहवीं के बाद आप कर सकते हैं।
जी।
तो हम छोटे बच्चे होते हैं जो उन्हें बड़ा ही शौक होता है एयरलाइंस का, तो वो ज़रूर इसमें कोशिश करें।
हम्म।
और साथ ही साथ जब हम किसी क्षेत्र की तरफ बढ़ते हैं, किसी करियर की तरफ बढ़ते हैं, तो फिर याद आ जाती हैं अपनी पुस्तकें।
जी।
देखिए कॉम्पिटिशन्स बड़े टफ होते हैं, है ना, बहुत ही।
हम्म।
तो उससे हमारी जो किताबें हैं उन्हें पढ़ना बड़ा अनिवार्य होता है। तो इसी बात पर तो पुस्तक याद याद आ जाती है अपनी। अब अगर पुस्तकों की बात किया जाए तो उससे बहुत सारी यादें जुड़ी होती हैं, सुंदर सुंदर कहानियाँ, सुंदर सुंदर जो कविताएँ होती हैं, जो कह सकते हैं कि उम्र के किसी भी कोई भी पड़ाव हो पर वो कहते हैं कि माने नहीं रखता है। जो बचपन में हम लोगों ने कहानी की किताबें पढ़ी, जो अपनी यादें कह सकते हैं कि उनमें बसा कर रखी, तो वो सब ताज़ा रहती हैं, हमेशा ताज़ा रहती हैं।
बिल्कुल। और आप किताबों की जब बात कर रही हैं संगीता, तो हमारी जो एक सखी लिखती हैं कि किताबें सच्ची दोस्त होती हैं और एक तरह से ये मन के लिए भोजन का काम करती हैं और एकांत में विचार करने की ताकत किताब हमें देती हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
दाल रोटी से जो ताकत शरीर को मिलती है वही पुस्तकों से हमारे मन को ताकत मिलती है।
हम्म।
तो अगर एक एक तरह से सही कह रही हैं कि अगर हम अच्छी पुस्तकें पढ़ते हैं तो वो हमारे मन को कहीं ना कहीं साधती हैं।
हम्म। हम्म, बिल्कुल, क्योंकि अच्छी पुस्तकों में जो बातें लिखी होती हैं और जो चित्र उसमें अंकित किए होते हैं, जो रंग उनमें भरे होते हैं।
हम्म।
देखिए चाँद की बहुत सारी हम लोगों ने कविताएँ पढ़ी हैं, है ना, वो भी याद रहती हैं। तो ये तो बात असर तो है ही है किताबों का, और साथ ही साथ जीवन के मूल्यों की सीख भी हमें इससे मिलती है। जो हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा आवश्यक है वो ये है कि हमें किसी तरह से भी अपनी नैतिकता को बनाए रखना है। तो कह सकते हैं कि भाई किताबें उसके लिए बड़ी अच्छी होती हैं, किताबों को ज़रूर पढ़ना चाहिए और उन किताबों को ज़रूर याद रखना चाहिए।
बिल्कुल। और साथ ही साथ याद करिए, जब हम छोटे थे तो हमारे हाथ में जब पहली बार किताबें आई थी तो किताबों के किस रूप ने हमको लुभाया था।
हम्म। हम्म।
किताबें एकदम सीधी सीधी, सिर्फ लिखावट ही नहीं थी उनमें, उनमें कई तरह के रंग थे, कई तरह के चित्र थे।
हम्म।
तो जब भी हम कोशिश करें, खासकर माता पिता चाहें कि बच्चा धीरे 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 किताबों की ओर उसका रुझान बढ़े तो उसे शुरुआत में ऐसी किताबें दें जिनमें कई तरह के चित्र हों, जो रंगों से भरी हों, जिससे किताब को पढ़ने में बच्चों में रुचि जगे।
हाँ। हम्म। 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 और देखिए ऐसा होता भी है कि जो छोटे छोटे बच्चों की किताबें होती हैं उनमें जो शुरुआती किताबें होती हैं वो उनमें लिखाई जो होती है भले ही एक अल्फ़ाबेट हो एक शब्द हो शब्द नहीं बल्कि एक लेटर कह सकते हैं तो उसमें जो अब जैसे आ से अनार हो गया या कुछ हो गया तो इतने सुंदर सुंदर रंग उसमें भरे होते थे। शायद यही बात है कि रंगों से बच्चे बड़ा प्रोत्साहित होते हैं बड़ा अच्छा लगता है उन्हें।
जी तो अपने जीवन के शुरुआती दौर में हम जैसी किताबें पढ़ते हैं ना संगीता, आगे चल के धीरे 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 हमारा रुझान उसी तरह की पुस्तकों की ओर होने लगता है।
हम्म।
तो शुरुआत में अधिकतर माता पिता को कोशिश ये करनी चाहिए कि जो हमारे प्रेरक चरित्र हैं खासकर हमारे इतिहास से, उनकी किताबें या हमारी उनकी किताबें बच्चों को पढ़ने दें या उन उनकी कहानियाँ पढ़कर बच्चों को सुनाएँ, जिससे उनमें भी रुचि जगे।
हम्म। हम्म।
आगे चलकर जब बच्चे धीरे धीरे पढ़ना शुरू करेंगे तो वो ये चाहेंगे कि मम्मी या पापा तो हमें सिर्फ कहानी पुस्तक की एक कहानी सुनाकर हट जाते हैं, हम खुद पढ़ेंगे और कोशिश करेंगे कि एक की बजाय दो या दो की बजाय चार कहानियाँ एक साथ पढ़ें।
हम्म।
तो ऐसे ही धीरे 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 उनमें उत्कंठा उत्पन्न होगी, वो चाहेंगे कि वो खुद किताब पढ़ें।
हाँ। हम्म हम्म। जी और छोटे होते हैं तो हो सकता है कई बार उनको वाक्य ना समझ में आए तो जब वो चित्र देखते हैं तो भले उनके वाक्य ना समझ में आए लेकिन चित्र पर अटके ज़रूर रहते हैं <laughs> कि जी उसको अपने हाँ मतलब कहते हैं कि भले उन्हें पढ़ना ना आए लेकिन जब वो चित्र देखते हैं तो उनके अंदर कह सकते हैं कि एक कल्पना शक्ति का विकास होता है जो कल्पना शक्ति सिर्फ ऐसी ही किताबों से संभव हो सकती है।
और कहानी कहानी का जो सारांश है वो समझ जाते हैं।
लेकिन अगर हम इंटरनेट की बात करें कि कई बार उसमें हम किताबें ढूंढ लेते हैं और फिर या कुछ ऐसा चाहते हैं कि भाई ये ये चीज़ है चलो इंटरनेट में मिल जाएगी, लेकिन किताबें जो हैं उनका जो असर होता है उनसे जो कल्पना शक्ति बच्चों में आती है वो शायद इस तरह से इंटरनेट में नहीं आती क्योंकि इंटरनेट में तो वो जो दे दिया गया है हमें वही पढ़ना है, लेकिन किताबों को बच्चे थोड़ा आगे भी पलट लेते हैं कि चलो इस अध्याय में ये है तो उसके आगे आप देखिए कि जब बच्चों को किताब दिखा दिखाई जाती है दिलाई जाती है तो वो एक बार पूरी तरह से पन्ना पलट कर देख लेते हैं कि क्या क्या तस्वीरें इसमें बनी हुई हैं।
हम्म जी। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, साथ ही साथ जब बच्चे पढ़ना शुरू करते हैं तो वो कहीं न कहीं अपने दिमाग में वो बनाने लगते हैं।
हम्म। जी।
धीरे-धीरे उनको ये उजागर होने लगता है कि हाँ, उन्हें कहानियाँ बनानी आने लगती हैं, शब्द बनाना, फिर उस शब्दों से वाक्य बनाना।
हाँ।
और जब पढ़ना शुरू करते हैं तो ये माता-पिता ज़रूर ध्यान दें कि हर शब्द को वो समझें, शब्दों की गरिमा को समझें। और एक और चीज़ उन्हें बेहद ज़रूरी करनी चाहिए, सिखानी चाहिए बच्चों को कि जब वो किताब पढ़ के हो जाए तो कोशिश करें वो किताब किसी दूसरे बच्चे को दे दें पढ़ने के लिए।
हम्म। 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 हाँ हाँ।
समय समाप्त होने को है तो आज सखियों से यहीं विदा लेते हैं। सभी को Aakanksha singh
और Sangeeta shrivastava का नमस्कार।
नमस्कार।
Sakhi saheli. Sakhi saheli.